Hello everyone and welcome to my YouTube channel Enjoyment with Studies. कैसे हो सभी? ठीक हो ना? पूरे जोश के साथ वेलकम टू आवर क्लास. तो आज हम पढ़ने वाले हैं एट्थ क्लास का फिफ्थ चैप्टर का सेकंड पार्ट। कल के पार्ट में हमने male and female reproductive part देख लिए थे, है ना? कौन से थे? मेल में जो है वो टेस्टिस प्रेजेंट थे, फीमेल में ओवरी, ठीक है। हमने उनकी स्ट्रक्चर भी देख ली थी, हमने स्पर्म की स्ट्रक्चर देखी थी। स्पर्म कैसा होता है? ऐसा, ठीक है। कल तो मैंने इतना कुछ इसके बारे में डिटेल ही नहीं बताया था। ये होता है हेड, इस पार्ट को, ये जो स्पर्म होता है ना, स्पर्म का ये हेड होता है, ठीक है। और इसके अंदर है ना, ये तो बॉडी बॉडी हो जाएगी, ये टेल होगी। टेल किस लिए प्रेजेंट होती है कि स्पर्म में मोशन जो है वो जल्दी हो जाए, जो स्पीड है वो बढ़ती जाए और जल्दी से ये अपनी मंजिल तक पहुंच जाए। इसके अंदर माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट होंगे। माइटोकॉन्ड्रिया मैंने क्या बताया था? Mitochondria is the power house of a cell, है ना। तो ये जो है इसके अंदर प्रेजेंट माइटोकॉन्ड्रिया जो है वो इसे एनर्जी देंगे, प्लस इसे भी एनर्जी देंगे टेल को मूव करने के लिए, है ना। ये चीज़ होती है मेल में, जो अपने टेस्टोस्टेरोन हार्मोन रिलीज़ हो गया था, वहाँ पे टेस्टिस के अंदर स्पर्म बनने लग गए थे। स्पर्म की फॉर्मेशन को स्पर्मेटोजेनेसिस बोला था। फीमेल में क्या हुआ था? ओव्यूलेशन हुआ था, ओवरी के अंदर से ओवम निकल रहे थे, है ना। ये चीज़ हमने डिस्कस करी थी, वो ओव्यूलेशन हो गया, ठीक है। स्पर्म और ओवम का फ्यूजन ही Fertilization होता है, ठीक है। ये तो हो गया मेल गैमेट, हम्म, मेल गैमेट और प्लस ओवरी, ओवरी के ऊपर ये कॉर्पस ल्यूटियम नाम का एक लेयर होता है, कॉर्पस ल्यूटियम। तो ये अंदर जो है ओवम होता है, ये कॉर्पस ल्यूटियम, ल्यूटियम नाम की लेयर के अंदर पैक होता है, ठीक है। जो है ये जो आ, अपना ये स्पर्म होता है ना, स्पर्म के हेड के ऊपर यहाँ पे टाइट सी एक शीट सी लगी होती है ओवरी को ब्रेक करने के लिए, ओवम को ब्रेक करने के लिए। देखना ये इस जो शीट होती है ना, इसका नाम एक्रोसोम होगा, एक्रोसोम, ठीक है। ये एक्रोसोम ओवम के अंदर एंट्री के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा। ओवम जो है वो आके अंदर Fertilization करेगा, तोड़ने की कोशिश करेगा इन सारी लेयर्स को और इसके अंदर जाएगा। जब मेल, मेल तो ये हो गया मेल गैमेट और ये था फीमेल गैमेट, ठीक है। मेल और फीमेल गैमेट जो है उन दोनों के मिलन को हम Fertilization कहेंगे, ठीक है। ये चीज़ हो गई। ये होता है हम ह्यूमंस के अंदर। ये जो स्पर्म होता है ये यहाँ सेमिनल वेसिकल जो कल हमने वो बनाई थी, यहाँ पे तो वो पेनिस वगैरह थी, बाकी यहाँ से यहाँ पे टेस्टिस प्रेजेंट थी, है ना। टेस्टिस के अंदर से ये जो स्पर्म रेडी हो रहा था वो इन सेमिनल वेसिकल डक्ट्स में से होते हुए जा रहा था। कल हमने फीमेल की भी देखी थी, है ना। फीमेल का कैसा था? फीमेल का ऐसा कुछ था, मतलब अब थोड़ा अपनी टेक्स्ट बुक में देखिए, ये तो मैं अपने थोड़े से आइडिया के लिए बना रही हूँ, बाकी आप समझ पा रहे होंगे मेरे को ऐसा लग रहा है। तो यहाँ पे अपनी ओवरी प्रेजेंट थी, है ना, यहाँ से जुड़ी हुई, यहाँ से जुड़ी हुई थी, यहाँ पे तो ऐसे मतलब वो उल्टा जो फनल होता है ना उस टाइप का ऐसे बैग लाइक सी स्ट्रक्चर थी यहाँ पे, फनल से होते उसमें जो है ओवर, ओवरी से ओवम गिर जाता है, यहाँ से क्रॉस करते हुए आ जाता है। तो ये इसके अंदर जैसे सेमिनल वेसिकल थी ना, मेल के अंदर सेमिनल वेसिकल प्रेजेंट थी, सेमिनल वेसिकल डक्ट्स प्रेजेंट थी, वैसे फीमेल में यहाँ पे fallopian tube बोलेंगे, fallopian tube, ठीक है, ये होती है फीमेल में, ऐसे क्रॉस करते हुए वेजाइन, वेजाइना से आके निकल जाता है ये, ठीक है। जब अगर स्पर्म यहाँ पे एंटर हो जाए, स्पर्म अगर यहाँ चला जाता है तो मेल और फीमेल जो गैमेट्स है उनका फ्यूजन Fertilization कहलाएगा। Fertilization होने के बाद जो सेल्स है, सेल्स ग्रो करेंगी, ठीक है, एम्ब्रियो बन जाएगा। एक बार के लिए अपने लिए इतना ही काफ़ी है, ठीक है। तो ये चीज़ थी Fertilization की। अब नेक्स्ट बारी है External Fertilization। External Fertilization क्या होता है? एक्सटर्नल का मतलब बाहर, ठीक है, बाहर, ओपन इन द एनवायरनमेंट, ठीक है, ये चीज़ हो गई। एंड अब हम एग्जाम्पल लेते हैं फ्रॉग का। फ्रॉग जो है क्या करता है, फ्रॉग अब एक अपने पॉन्ड है, हमने पॉन्ड सी बनाई है, ठीक है, पॉन्ड बना लिया, फीमेल है यहाँ पे, फीमेल फ्रॉग जो है वो ऐसे बैठी है यहाँ पे, अंडे छोड़ दिए, सॉरी अंडे क्या, यहाँ पे उसने अपनी ओवरी छोड़ दी वाटर में, तो यहाँ पे ओवरी वाटर में फ्लो कर रही है। एंड यहाँ पे जो है समझो मेल फ्रॉग जो है उसने अपना स्पर्म रिलीज कर दिया, तो मेल जो गैमेट है, मेल फ्रॉग का गैमेट जो आया है फीमेल गैमेट से आके मिल गया, ठीक है, इन दोनों का यहाँ पे ओवम Fertilization वगैरह वो सब हो गया, स्पर्म जो है वो ओवरी को एंटर कर जाएगा, Fertilization हो गया। एनवायरनमेंट में हुआ ये सब, बॉडी के अंदर तो नहीं हुआ, एनवायरनमेंट में हुआ, इसलिए हम इसे कहेंगे External Fertilization कि ओपन में हुआ ये। जबकि ह्यूमंस में क्या, वेजाइना में स्पर्म सेंटर कर रहे थे ना, वेजाइना में अंदर आने के बाद सेल डिवीजन हो रही थी, जबकि यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ सब कुछ पॉन्ड के अंदर हो रहा है, पॉन्ड के अंदर ही मेल गैमेट जो है वो आ गया, पॉन्ड के अंदर वाटर की प्रेजेंस में, वाटर में है फ्रॉग तो अपने जो है रिलीज करके चले जा, चले जा चुके हैं, मतलब छोड़ के निकल गए वो तो, ये है अभी कहीं भी जाएगी ये, ये भी कहीं भी चला गया, पर इसने अपना तो, अ, यहाँ स्पर्म छोड़ दिया, इसने अपनी ओवरी तो यहाँ छोड़ दी, ये तो पानी में स्पर्म यहाँ पे, ओवरी यहाँ पे, इन दोनों का Fertilization External Fertilization हो गया। समझे ये बात? तो ये था Fertilization और External Fertilization। एक्टिविटी में ये बताया गया है कि देखो हम फ्रॉग की लाइफ साइकिल देखते हैं।
छोटे छोटे एग्स आते हैं, एग्स के बाद छोटा सा टैडपोल आ जाता है, ठीक है। टैडपोल के बाद जो है फ्रॉग किसी देखते हैं। मतलब है ना, मेन तो यही चीज़ें होती हैं इनकी, जो लाइफ साइकिल है इसके अंदर, पहले एग, फिर टैडपोल, फिर अडल्ट, फिर से फ्रॉग। छोटी से छोटी अगर लाइफ साइकिल देखें तो यही बन सकती है इनकी, ठीक है। एग, टैडपोल, फ्रॉग, फिर फ्रॉग से फिर से एग्स, ठीक है। ये Fertilization होने के बाद ही जो है वो एग प्रोड्यूस होंगे, क्योंकि बिना Fertilization के, बिना कोई फ्यूजन के कोई भी सेल डिवाइड नहीं हो सकती। मतलब जो सेल्स Fertilization के लिए बनी है वो फ्यूजन होने के बाद ही फर्टिलाइज होंगी, बीच में उनकी कोई स्टेज नहीं आती कि वो जो है मतलब डिवाइड हो जाए या फिर ऐसा कुछ भी। समझे आप? एक्सटर्नल Fertilization, Fertilization और टैडपोल या फिर फ्रॉग की लाइफ साइकिल, छोटी से छोटी लाइफ साइकिल इस तरह की ही बन सकती है। टैडपोल जो है ना, एक्टिविटी में ये चीज़ दी हुई थी कि अगर हम एक पॉन्ड के पास अगर हम थोड़े कुछ अंडे देखते हैं, फ्रॉग के अंडे देखते हैं, उसे घर ला के अगर अपने टब में डालते हैं, टब में डालने के बाद वो थोड़े से जो टैडपोल्स का ग्रुप था ना, उसका एक थोड़ा सा पार्ट लेके हम अगर माइक्रोस्कोप में देखेंगे तो माइक्रोस्कोप में किस तरह की सी चीज़ नज़र आएगी। तो ये चीज़ ऑब्जर्व करनी है, नोट करनी है। इस तरह की सी छोटी सी एक्टिविटी दी हुई है हमारी टेक्स्ट बुक में, तो ये एक्टिविटी भी बहुत आसान है, ठीक है। जो चीज़ मैंने बताई आपको पता चल गई होगी। एक और चीज़ ये बतानी है कि जो Fertilization होने के बाद एम्ब्रियो होगा, एम्ब्रियो जो है, एम्ब्रियो क्या था? सेल डिवीजन जितनी हो सके सेल डिवाइड हो, हो के डेवलप हो चुकी है। तो वो जो डेवलप्ड सेल्स हैं वो मेल में होंगी या फीमेल में होंगी, मतलब ये जो सेल्स है ये मेल होंगी या फीमेल होंगी, ये चीज़ कौन डिसाइड करता है? ये चीज़ मेल का स्पर्म डिसाइड करता है, ठीक है। क्रोमोसोम्स, आपने कभी नाम सुना है क्रोमोसोम्स? देखो अपनी बॉडी के अंदर दो दो तरह के क्रोमोसोम्स होते हैं। लड़कियों के अंदर मीन फीमेल के अंदर तो एक्स और एक्स Chromosome होते हैं, मेल्स के अंदर एक्स और वाई क्रोमोसोम्स होते हैं, ठीक है। ये तो होते हैं मेल्स के, ये होते हैं फीमेल्स के, ठीक है। फीमेल के अंदर एक्स एक्स Chromosome होते हैं, मेल के अंदर एक्स और वाई Chromosome होते हैं। जब Fertilization के टाइम अगर ये स्पर्म, स्पर्म अपने अंदर एक्स एक्स Chromosome लेकर जाता है, नहीं मतलब एक्स का एक Chromosome लेकर जाता है, तो फिर आगे जाने वाली ओवरी के अंदर तो एक एक्स ही प्रेजेंट होगा ना, फीमेल में तो एक्स ही प्रेजेंट है।
अगर इसका मेल जो स्पर्म है वो एक एक्स का Chromosome अपने साथ लेके जाएगा तो आके Fertilization हो गया, यहाँ पे स्पर्म आ गया था, यहाँ पे स्पर्म आने के बाद ओवरी के साथ Fertilization हो गया। यहाँ पे ये एक्स लेके आया है ना, ये तो एक्स Chromosome लाया, तो एक्स और एक्स मिलकर क्या बनाएँगे, फीमेल बनाएँगे। तो ये जो सेल्स होंगी वो फीमेल होगी। फॉर एग्जाम्पल अगर ये स्पर्म जो है, ये स्पर्म अपने अंदर वाई Chromosome लाया है, मेल का वाई Chromosome अगर ये लेके जाता है ओवरी के पास, तो यहाँ पे देखना ये तो वाई लेके आया है, अब यहाँ पे भी वाई फ्यूजन हो जाएगा, ठीक है, वाई Chromosome का ही फ्यूजन होगा। ये वाई लाया है अपने साथ और यहाँ पे एक्स तो ऑलरेडी है ही। जब एक्स और वाई होंगे तो जो सेल्स होंगी वो क्या होंगी, मेल होंगी। एक्स और वाई जो होते हैं ये दो तरह के Chromosome मेल्स में होते हैं और एक्स एक्स तरह के क्रोमोसोम्स फीमेल में होते हैं, समझे आप। तो Sex Determination का काम स्पर्म करता है, ठीक है, समझ आई बात। तो कुछ भी डाउट लगे आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछो, वीडियो कैसी लगी लाइक करके बताओ एंड अपने फ्रेंड्स के साथ जितना ज़्यादा हो सके उतना शेयर करो एंड चैनल को सब्सक्राइब करो। Bye and have a great day.